साथियों, कॉंग्रेस और इंडी एलाइस की सोच हमेशा से विकास विरोधी और किसान विरोधी रही है इसलिए देश में दसकों तक किसानों की हारत लगातार इतनी खराब रही है उनके दोर में जैसे काम होता था उसके लिए मराठी में कहावत है और उस कहावत में कहते हैं बारशाला गेला आणि बारा व्याला आला परिवार के नाम पर पत्थर तो लग जाता था लेकिन कई पीडियां गुजर जाती थी फिर भी काम नहीं पुरा होता था विदर्व को कॉंग्रेस सरकारों के इस रवय का बहुत नुक्सान उठाना पड़ा लेकिन आज हमारी सरकार विदर्व को उतनी ही जादा प्रात्विक्ता देकर काम कर रही है यहाँ एकनाथ चिंदे जी देवेंद्र फणनविज जी और अजीत पवार जी पूरी शक्ती से आप सभी की सेवा में जुटे हुए है आप देखिए एंडिये सरकार बाड़साब ठाकरे सम्रुत्ति महामार का निर्मान करवा रही है आज नाकपुर से गोवा के बीच एक लाग करोड रुपी की लागत का ग्रीन हाइवे बन रहा है वर्दा, सेवागराम, पुलगाओं और हिंगन गाट जते खेत्रों में बहतर रेल सेवा उपलब्द हुई है वर्दा, यवत्मार, नांडेड के बीच, रेलवे लाइन और वर्दा से बल्लार शाहा के बीच रेल ट्रेक जैसे प्रोजेक इस खेत्र की कनेक्टिवीटी बढ़ा रहे है तामन गाओं रेलिवे स्टेशन का पुनर विकास किया जा रहा है हमारी सरकार ने आर्वी विदान सभाक शेत्र में सिंकिंगल लाइन को ब्रॉडगेज रेलिवे लाइन में बदलने के लिए अलग से फंड दिया है वर्दा के सिंद्ली में ड्राइपोड का काम भी पूरा हो चुका है और देश में टेक्स्टाइल इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए जो टेक्स्टाइल पार्क बन रहे हैं उनमें एक अमरावती में बन रहा है यानि विदर्ब आप पिछडे पन के उस दुस्ट चक्र से बाहर निकलेगा जिसमें कॉंग्रेस पार्टी ने विदर्ब को फसा कर रखा था इंफ्रास्ट्रक्चर और आउद्यों की पिछडे पन के कारण ही विदर्ब के किसानों को इतने दसकों तक आर्थिक तबाई से जूजना पड़ा है यह हाइवेज एक्सप्रेस वेज और रेलिवेज हमारे इन किसानों की सम्रुद्धी के महा मार्ग बनेंगे